Okay so hello everyone, आज फिर से हम एक नया कलर लेकर आए हैं। तो देख सकते हो कि हेयर्स पर हमने पहले ब्लीच वॉश किया है, then उसके बाद में हमने कलर डिपॉजिट किया है। तो कौन सा कलर होगा, किस तरह से पूरा एप्लीकेशन होगा, पूरा डिटेल में देखेंगे। तो आज हम यूज़ कर रहे हैं स्ट्रिक्स का ब्रांड और स्ट्रिक्स का डेवलपर, स्ट्रिक्स का ट्यूब्स, स्ट्रिक्स का प्रीलाइटनर, सब कुछ स्ट्रिक्स ब्रांड का ही करने वाले हैं। तो स्ट्रिक्स तो जैसे कि आप लोग को पता है कि वो भी प्रोफेशनल ब्रांड ही है। और हेयर्स देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा डाई लगे हुए और मेहंदी लगे हुए हेयर्स हैं। तो इस पर अगर हम लोग डायरेक्टली ट्यूब्स का कलर करेंगे तो हमें जो कलर चाहिए वो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। तो हमारा कलर है wine Red, यानी कि Burgundy टाइप्स का थोड़ा कलर है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ग्लव्स पहन लेते हैं। जैसे कि आप लोग को पता है कि केमिकल वर्क करने के पहले हाथों में ग्लव्स रहना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों, पहले हम ब्लीच वॉश करेंगे, यानी कि प्री लाइटनर करने के पहले इसे आप लोग बोल सकते हो कि ब्लीच क्लींजिंग या फिर प्री लाइटनिंग क्लींजिंग भी बोल सकते हो। तो इसे करने के लिए हम लोग सबसे पहले हमारा जो प्रोडक्ट है वो निकाल लेते हैं, प्री लाइटनर पाउडर। तो जब तक हम लोग प्री लाइटनर निकाल रहे हैं, आप लोग फटाफट वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट किया हो तो सब्सक्राइब तो दोस्तों ज़रूर बनता है, क्योंकि इस पर काफ़ी ज़्यादा हेयर कलर से रिलेटेड, हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड वीडियोस आते रहते हैं। तो आप लोग मिस ना हो जाओ, इसके लिए आप लोग ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, लाइक तो ज़रूर करना। तो चलिए हम लोग ट्वेंटी वॉल्यूम से इसे मिक्स कर रहे हैं। प्री लाइटनर हमें ट्वेंटी वॉल्यूम से ही मिक्स करना है ताकि जो हमारा हेयर से वो ज़्यादा ड्राई और डैमेज ना हो। अगर हम लोग थर्टी या फोर्टी वॉल्यूम से यूज़ करते हैं तो हमारे हेयर ड्राई और डैमेज होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो हम लोग ट्वेंटी वॉल्यूम से इसे मिक्स करेंगे। तो चलिए अच्छी तरीके से मिक्सिंग कर लेते हैं। अब हम आ चुके हैं मिक्सिंग करने के बाद हेयर्स पर, जो कि काफ़ी ज़्यादा डाई और मेहंदी लगे हुए हेयर हैं। तो इसे हम लोग पहले क्लिनजिंग करेंगे, ब्लीच क्लिनजिंग या फिर आप लोग इसे बोल सकते हो प्री लाइटनिंग क्लिनजिंग भी बोल सकते हो। तो इसे आप लोग जिस तरह से ग्लोबल कलर करते हैं उस तरह रूट को छोड़ते हुए आप लोग को करना है। रूट को आप लोग कम से कम एक इंच तक छोड़ देना है और उसके बाद में धीरे धीरे जिस तरह से हम लोग ग्लोबल कलर करते हैं उसी तरह आप लोग को ये लगाना है। तो दोस्तों ध्यान रहे कि ये स्किन पर बिल्कुल भी ना लगे, क्योंकि अगर स्किन पर लगेगा तो ये काफ़ी बर्न करेगा। तो इसे आप लोग को ध्यान से रखते हुए और बहुत ही प्रॉपर तरीके से पतले पतले सेक्शंस लेते हुए आप लोग को ब्लीच वॉश यानी कि प्री लाइटनर लगाना है। तो दोस्तों जब तक हम लोग प्री लाइटनर लगा रहे हैं तब तक मैं आप लोग को बता दूं कि मेरा Instagram आईडी भी है हेयर स्टाइलिश रोहित, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर भी काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट हेयर कट से रिलेटेड वीडियो आते रहते हैं, वहां पर भी मैं काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो बनाता रहता हूं। तो आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हो, उस स्क्रीन पर अगर आप लोग को देखना हो Instagram आईडी मेरा, तो वीडियो लास्ट में ख़त्म होने के बाद मेरे Instagram आईडी पर ज़रूर विजिट करना।
लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्लिक करिए और सीधे मेरे Instagram आईडी में जाइए। तो चलिए हम लोग फटाफट पहले ब्लीच वॉश कर लेते हैं। ब्लीच वॉश जो कि आप लोग को पता है कि प्री लाइटनर और ब्लीच एक ही चीज़ है, लेकिन ब्लीच हम इसे नहीं बोलते हैं, हम इसे प्रोफेशनली भाषा में बोलते हैं प्री लाइटनर या फिर ब्लॉन्डर भी बोलते हैं। तो आप लोग को समझने के लिए मैं इसे ब्लीच वॉश बोल रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए फटाफट हम इसे प्री लाइटनर लगा लेते हैं। ग्लोबल कलर की तरह बस आप लोग को एक एक इंच छोड़ते हुए लगाना है, आगे की तरफ भी लगाना है। रूट पर आप लोग को ध्यान देना है कि रूट पर ना लगे। तो हमारा पूरा प्रॉपर तरीके से लग चुका है। अब इसे हम ज़्यादा नहीं, बस आप लोग को चेक करते रहना है। आप लोग को जितना लेवल चाहिए उतना लेवल का अंडरकोट मिल जाए तो हमें इसे अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है। तो हम इसे ज़्यादा नहीं, हम इसे बस 20 टू 25 मिनट्स के लिए रखेंगे और हमें हमारा जो शेड है, जो अंडरकोट है, वो हमें चाहिए था 5 टू 6 लेवल तक, तो वो हमें मिल चुका है। वो अचीव होने के बाद अब हम इसे करेंगे वॉश, और वॉश करके हम इसमें पर्पल शैम्पू यूज़ करने वाले हैं। पर्पल शैम्पू से जो कि ऑरेंज टोन है, जो येलो टोन है, वो पूरी तरीके से कट डाउन हो जाएगा। तो इसे आप लोग को पर्पल शैम्पू यूज़ करना है। पर्पल शैम्पू आप लोग कोई भी कंपनी का ले सकते हो, लॉरियल का, शॉर्सकॉफ का, स्ट्रिक्स का, कोई भी ब्रांड का आप ले सकते हो, बट पर्पल शैम्पू होना चाहिए। तो अब हम इसे अच्छे तरीके से वॉश कर लिए हैं। और वॉश करने के बाद में टॉवल ड्राई करेंगे और देन इसे करेंगे ब्लो ड्राई। तो ब्लो ड्राई करने के बाद आप लोग को इसे अच्छी तरीके से टैंगल फ्री नहीं करना है, क्योंकि हमने इसे किया है ब्लॉन्डर और ब्लॉन्डर की वजह से इसमें थोड़ा बहुत टैंगल आ जाते हैं। तो आप लोग को इसे बस नॉर्मल सा ब्लास्ट ड्राई कर देना है और इसे आप लोग को अच्छी तरीके से टैंगल फ्री करने की ज़रूरत नहीं है। हम इसी को अच्छी तरीके से खाली हंड्रेड परसेंट ड्राई करने के बाद में सीधा हमारा कलर डिपॉजिट करना स्टार्ट करेंगे। तो कौन सा कलर है मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि किस तरह से आप लोग को इसे करना है और कौन सा डेवलपर हम लोग इसमें यूज़ करने वाले हैं। तो फिलहाल हमने प्रीलाइटनर जो यूज़ किया है वो 20 वॉल्यूम में यूज़ किया है और वो भी स्ट्रिक्स का, और हम जो ट्यूब ले रहे हैं वो भी स्ट्रिक्स का ही ले रहे हैं। तो देख सकते हैं उस पर लिखा हुआ है आर्गन सीक्रेट्स, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। 3.16 यानी कि Burgundy कलर का शेड है और इसका मिक्सिंग रेशियो देख सकते हो वन इस टू वन है, यानी कि जितना आप लोग को ट्यूब लेना है उतना ही डेवलपर भी लेना है। तो हम इसमें कलर डिपॉजिट अब करने वाले हैं और कलर डिपॉजिट के लिए आप लोग को 20 वॉल्यूम ही लेना है। तो 20 वॉल्यूम में ही हम इसे मिक्स करेंगे और इसे आप लोग रूट पर भी लगा सकते हैं, क्योंकि 20 वॉल्यूम आप लोग को जैसे कि पता है कि हम रूट पर भी एप्लीकेशन कर सकते हैं ट्यूब की मदद से। तो चलिए फटाफट हम ट्यूब्स निकाल ले रहे हैं। तो 60 ग्राम ट्यूब्स लिया है हम लोग ने, जो कि एक ट्यूब में 60 ग्राम होता है। तो 60 ग्राम अगर आप लोग ने ट्यूब लिया है, 60 ग्राम ट्यूब है, तो 60 ग्राम आप लोग को डेवलपर भी लेना है। जैसे कि आप लोग को पता है कि मिक्सिंग रेशियो है वन इस टू वन। तो चलिए दोनों को हम लोग ले लेते हैं, 60 60 दोनों लिए हैं। अब इसे अच्छी तरीके से हम करेंगे मिक्स, और मिक्स करने के बाद में पूरा प्रॉपर तरीके से एप्लीकेशन करेंगे। तो मिक्सिंग आप लोग का बहुत ही अच्छी तरीके से होना चाहिए। अगर आप लोग ने डेवलपर और ट्यूब को अच्छी तरीके से ब्रश से मिक्स नहीं किया है तो कलर आपका प्रॉपर तरीके से नहीं आएगा। तो मिक्सिंग करने के बाद देखिए किस तरह से हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है। दोस्तों यहाँ तक आ चुके हो और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो आज का ये होने वाला है। तो जब भी आप लोग को कोई Burgundy शेड या फिर कोई wine Red कलर बोले और उनके हेयर्स पर बहुत ज़्यादा डाई या फिर बहुत ज़्यादा मेहंदी लगी हुई हो, तो आप इसी तरह ब्लॉन्डर की मदद से पूरे हेयर्स में से जो भी उनके बालों में लगी हुई डाई या फिर मेहंदी है उसे आप लोग को रिमूव करना है ब्लॉन्डर की मदद से, और then उसके बाद में आप लोग को कलर डिपॉजिट करना है। तो आप लोग ध्यान रखिए कि जब भी आप लोग को ब्लॉन्डर यूज़ करना है यानी कि ब्लीच वॉश करना है, तो आप लोग को ध्यान देना है कि जितना कम हो सके उतना कम ट्वेंटी वॉल्यूम या फिर थर्टी वॉल्यूम से ही करने की कोशिश करें, क्योंकि अगर फोर्टी वॉल्यूम से करेंगे तो हेयर काफ़ी ज़्यादा ड्राई और डैमेज होने के चांसेस रहते हैं। तो आप लोग पहले हेयर्स का एक बार इलास्टिसिटी चेक करें, उसकी जो हमने बालों में जितना उनका डाई और किस हिसाब से कितना ज़्यादा कोटिंग हुई हेयर से, वो सब आप लोग को चेक कर लेना है। Then उसके बाद ही आप लोग को डेवलपर डिसाइड करना है। तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम मैं कोशिश करता हूँ कि ट्वेंटी वॉल्यूम से ही हमारा काम हो जाए, ताकि हमारा हेयर ज़्यादा ड्राई ना हो। तो ट्वेंटी वॉल्यूम से हमने ब्लीच वॉश यानी कि प्रीलाइटनर किया, पूरे बालों में से डाई और मेहंदी निकाल लिए, और ट्वेंटी वॉल्यूम से ही अब हम हमारा Burgundy कलर शेड यानी कि 3.16 यूज़ कर रहे हैं। आर्गन सीक्रेट का, स्ट्रिक्स का काफ़ी बेहतरीन शेड इसका आने वाला है। तो फाइनल रिजल्ट आप लोग ज़रूर देखना, फाइनल रिजल्ट में आप लोग को देखने मिलेगा कि किस तरह से हमें एक बेहतरीन सा लुक मिला है। तो प्रॉपर तरीके से हमने पूरा एप्लीकेशन कंप्लीट कर लिया है। अब इसे हम रखेंगे थर्टी मिनट्स के लिए। जी हाँ, twenty five to thirty minutes के लिए आराम से आप लोग इसे रख दीजिए और उसके बाद में आप लोग देखोगे कि कितना बेहतरीन सा लुक मिलेगा। 3.16 का मतलब आप लोग को एक बात बता दूं कि अगर आप लोग को इसका जो कलर शेड या फिर कलर व्हील पता हो तो उसमें आप लोग को पता है ऑरेंज टोन को कट करने के लिए ब्लू कलर होता है, यानी कि ऑरेंज के अपोजिट में ब्लू होता है और ब्लू यानी कि ऐश। तो आप लोग इसमें देखोगे 3.16 जो है तो वन जो है वो ऐश में आता है, जो कि हमारे ऑरेंज टोन को बहुत ही अच्छी तरीके से कट डाउन कर देता है और एक बेहतरीन सा हमें शेड देता है। तो अब हम स्ट्रिक्स का सीरम भी लगा रहे हैं कलर करने के बाद में, और सीरम लगाने के बाद बालों में अच्छी तरीके से हम पूरा इसे लगा ले रहे हैं। और उसके बाद में लेंथ पर आप लोग को जब सीरम लग जाए तब आपको फाइनल रिजल्ट देखिए कितना बेहतरीन सा आया है, एकदम अमेजिंग सा लुक आया है wine Red टाइप का। आप लोग को ये कलर कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और हाँ, मेरे Instagram आईडी पर ज़रूर जाना, वीडियोस ख़त्म होने के बाद वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा वीडियोस आप लोग को मिलेंगे। और आप लोग को और किस कलर से रिलेटेड वीडियोस चाहिए कमेंट्स करके ज़रूर बताना। बहुत लोगों का कलर का केमिकल वर्क का बहुत ही इशू होता है, उनको समझ में नहीं आता है, तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखेंगे सारे वीडियोज़ तो ये आप लोग को समझ में आएगा। तो ये वीडियो कैसे लगा कमेंट्स करना, और Instagram आईडी पर आकर भी आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पर जो भी डाउट है वो सारे डाउट आप लोग के क्लियर होंगे। और ऑनलाइन क्लासेस बहुत जल्दी ही स्टार्ट करने वाले हैं, जहाँ पर आप लोग को Instagram पर ही अपडेट मिलेगा कि ऑनलाइन क्लासेस कब से स्टार्ट होने वाली है। तो दोस्तों चलिए इसी तरह आप लोग के लिए नए नए वीडियोज़ आते रहेंगे। अगर आप लोग मेरे सैलून पर विजिट करना चाहते हो तो मेरा सैलून है कल्याण में, आइए वहाँ पर विज़िट करिए और अपने मनपसंद वाला कलर कराइए। तो चलिए इसी तरह आप लोग का प्यार बनाए रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और हाँ, इसी तरह नॉलेज आप लोग बनाए रखिए और जितना हो सके उतना मेरे वीडियो से सीखते रहिए। और हाँ, सबसे मेन बात कि आप लोग वीडियोस को शेयर नहीं करते हो तो वीडियो को शेयर भी करिए ताकि और भी लोग हैं जिन्हें हेयर कलर से रिलेटेड प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम उनका सॉल्व हो जाए। चलिए मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।